सो गाइस, यदि आप किसी भी Short Video प्लेटफॉर्म पर इनके जैसा DSLR blur background video बनाना चाहते हो, आपके पास डीएसएलआर कैमरा नहीं है, तो आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं सिखाऊंगा आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल से इनके जैसा DSLR blur background video कैसे बनाए। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, वीडियो को स्किप मत करना। सो गाइस, सबसे पहले आपको टू एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। First CapCut. CapCut application आपको डाउनलोड कैसे करना है मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, अगेन आपको बता देता हूँ। आपको गूगल ओपन करना है, गूगल के सर्च बार में आपको सर्च करना है CapCut APK mode. First पर आपके सामने जो वेबसाइट आएगा उस वेबसाइट से आप लेटेस्ट वर्जन कैपकट एप्लीकेशन का डाउनलोड कर ले। सेकंड एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है turbo VPN. Turbo VPN application आपको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। जैसे ही आप ये टू एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हो तो सबसे पहले आपको ओपन करना है टर्बो वीपीएन। जैसे ही आप टर्बो वीपीएन एप्लीकेशन ओपन करते हो तो यहाँ पर आपके सामने ऐड आएगा, इसको आपको कट कर देना है। Then यहाँ पर आपको टैप टू कनेक्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो टर्बो वीपीएन कनेक्ट हो चुका है। Then अब आपको कैपकट एप्लीकेशन ओपन करना है। यहाँ पर आपको प्लस पे टैप करके उस वीडियो को सिलेक्ट करना है जो आपने अपने एंड्रॉयड मोबाइल से शूट किया है। जो भी वीडियो आप एंड्रॉयड मोबाइल से शूट करते हो तो आपकी वीडियो के बैकग्राउंड में ब्लर नहीं लगता। तो ब्लर ऐड कैसे करना है मैं आपको सिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैंने इस वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर आप खुद देख लीजिए इस वीडियो के बैकग्राउंड में ब्लर है नहीं। आप अच्छे से यहाँ पर देख लीजिए इस वीडियो के बैकग्राउंड में ब्लर नहीं है। अब आपको वीडियो के बैकग्राउंड में ब्लर ऐड कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। तो आपको लास्ट में आना है, यहाँ पर कैपकट एप्लीकेशन का वाटरमार्क आएगा तो इस पर क्लिक करके आपको ऐसे डिलीट कर देना है। Then आपको बैक आना है। अब यहाँ पर आपको नीचे की ओर एक ऑप्शन आ रहा है इफ़ेक्ट्स। जैसे ही आप इफ़ेक्ट्स पे क्लिक करते हो अगेन आपको वीडियो इफ़ेक्ट्स पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपके सामने काफ़ी ऑप्शन आएंगे, तो यहाँ पर आपको ऐसे साइड में बेसिक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप बेसिक पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको ऐसे स्क्रॉल करना है, नीचे की ओर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ब्लर। ये आपने डाउनलोड नहीं किया तो आप इसको डाउनलोड कर ले। Then आपको ब्लर पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारी वीडियो ब्लर हो चुका है, बट ये वीडियो फुल ब्लर हो रहा है, टेंशन मत लो, उसकी ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप अपनी वीडियो को जितना चाहे इतना ब्लर कर सकते हो, इस तरीके से जितना चाहे इतना आप अपनी वीडियो को ब्लर कर सकते हो। मैं तो आपको सजेस्ट करूँगा आप यहाँ पर फिफ्टी ही रखें। तो अब आपको यहाँ पर राइट कर देना है। Then इस ब्लर की लेयर को आपको ऐसे एंड तक मिला देना है। इतना सब करने के बाद अगेन आपको यहाँ पर बैक कर देना है। जब आप बैक करते हो तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आ रहा है ओवरले, यहाँ पर आपको ऐड ओवरले पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको अगेन उसी वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जो आपने स्टार्टिंग में सिलेक्ट किया था। तो यहाँ पर मैंने उस वीडियो को सिलेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर आपको एक पॉइंट याद रखना है, जब आप इस वीडियो को जूम करते हो इस तरीके से यहाँ पर आपको फुल साइज़ रखना है। अगर आपके साइज़ में थोड़ा सा भी मिस्टेक हो गया तो वीडियो में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इस तरीके से आप टू फिंगर से अपनी वीडियो का साइज़ सिलेक्ट कर ले, जो आपका पिछली वीडियो का साइज़ है वही आपका इस वीडियो का रहना चाहिए। अगर आपके साइज़ में थोड़ा सा भी फ़र्क आ जाता है तो भाई आपकी वीडियो एडिटिंग ख़राब हो जाएगा। इतना सब करने के बाद अब आपको सेकेंड लेयर पर क्लिक करना है, जो आपने बाद में वीडियो लिया है निचली लेयर पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको ऐसे बराबर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रिमूव बैकग्राउंड, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो अब आपकी वीडियो ब्लर हो चुका है। तो यहाँ पर अब आप खुद ही देख लीजिए हमारी वीडियो फुल ब्लर हो चुका है। तो गाइज आप लोगों ने देख लिया है हमारी वीडियो ज़बरदस्त डीएसएलआर के जैसा ब्लर बैकग्राउंड वीडियो बन गया है। इस तरीके से आप एंड्रॉयड मोबाइल से DSLR blur background जैसा वीडियो बना सकते हो, आप खुद देख सकते हो। अब आप इस वीडियो के कलर एडजस्ट कर सकते हो, इसमें फ़िल्टर भी ऐड कर सकते हो, आपकी वीडियो और ज़्यादा ज़बरदस्त बन जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको इफ़ेक्ट, फ़िल्टर सब कुछ मिल जाता है, एडजस्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप लाइट वगैरह ऐसे बढ़ा सकते हो। देखिए इस तरीके से आप वीडियो की क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हो। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जितना टाइम देकर वीडियो को एडिट करोगे आपका वीडियो इतना ज़्यादा ज़बरदस्त मिलेगा। अगर आप इसमें इसके कलर एडजस्ट कर देते हो यहाँ पर अच्छे से, या फिर कोई फिल्टर ऐड कर देते हो, तो आपकी वीडियो सेम डीएसएलआर कैमरे जैसा बन जाएगा। तो मैंने तो आप लोगों को वीडियो के बैकग्राउंड में ब्लर ऐड करना सिखाया है, बाकी आप कलर एडजस्ट या फिर कोई फिल्टर ऐड करते हो वो आप अपने हिसाब से करना, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कौन सा फ़िल्टर पसंद आता है या फिर कलर एडजस्ट आप कैसे करते हो, जिससे कि आपकी वीडियो क्वालिटी और ज़्यादा इम्प्रूव हो जाए। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो का बैकग्राउंड ब्लर कर लीजिए। Then यहाँ पर आपको जब आप अपनी वीडियो का बैकग्राउंड ब्लर कर लेते हो, यहाँ पर आपको ऊपर डाउनलोड के लोगो पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डाउनलोड के लोगो पे क्लिक करते हो तो आपकी वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी एंड आपके मोबाइल की गैलरी में सेव हो जाएगा। इसके बाद आप अपनी वीडियो को किसी भी शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म पर अपलोड कर सकते हो। तो गाइज इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो को एक लाइक शेयर कमेंट जरूर करना एंड अगर चैनल सब्सक्राइब करना भूल गो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक ले टेक केयर एंड बाय।